नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियोजन नीति को लेकर छात्रों का Jharkhand बंद आज। नियोजन नीति को लेकर 19 अप्रैल को छात्रों के द्वारा Jharkhand बंद बुलाया गया है। Jharkhand बंद से पहले मंगलवार देर शाम छात्रों के द्वारा मशाल जुलूस निकाला गया, जिसमें बड़ी संख्या में छात्र राजधानी के अल्बर्ट एक्का चौक पर सरकार के विरोध में नारे लगाते दिखे। इधर Jharkhand बंद को देखते हुए जैक बोर्ड ने भी ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा को स्थगित कर दी है। अब यह परीक्षा 20 अप्रैल को होगी। वहीं राजधानी के कई निजी स्कूलों ने 19 अप्रैल को बंद रखने की घोषणा की है। बता दें, नियोजन नीति को लेकर छात्रों के द्वारा चलाए जा रहे बहत्तर घंटे के महाआंदोलन के दूसरे दिन छात्रों के विभिन्न संगठनों ने जयपाल सिंह स्टेडियम से अल्बर्ट एका चौक तक मशाल जुलूस निकालकर सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की है। सरकार के द्वारा नियोजन नीति में किए गए संशोधन के बाद जारी साठ चालीस फार्मूला को मानने से इनकार करते हुए छात्रों के द्वारा लगातार आंदोलन चलाया जा रहा है, जिसके तहत उन्नीस अप्रैल को Jharkhand बंद बुलाया गया है। Jharkhand बंद के दौरान आवश्यक सेवा को छोड़कर सभी व्यावसायिक प्रतिष्ठान और शैक्षणिक कार्य बाधित रहेंगे। छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो और मनोज यादव ने इस मौके पर कहा है कि राज्य सरकार छात्रों के द्वारा लगातार चलाए जा रहे आंदोलन की अनदेखी कर रही है, इससे छात्र नाराज हैं और 19 अप्रैल को Jharkhand बंद ऐतिहासिक बनाने के लिए यह मशाल जुलूस निकाला गया है। Jharkhand में गर्मी ने तोड़ा रिकॉर्ड, तापमान 44 के पार। Jharkhand के 11 जिलों में 20 अप्रैल तक लू चलने की संभावना जताई गई है। इसको लेकर भारतीय मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi ने येलो अलर्ट जारी किया है। इन जिलों में गढ़वा, पलामू, चतरा, लातेहार, सरायकेला, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम के अलावा गोड्डा, साहेबगंज, dumka व पाकुड़ जिला शामिल हैं। मौसम में यह परिवर्तन पश्चिमी विक्षोभ के कारण हो रहा है। बता दें, समुद्री इलाकों से 3.1 से 5.8 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से गर्म हवा चल रही है। इस कारण झारखंड के उत्तर पूर्वी, उत्तर पश्चिमी, दक्षिणी पूर्वी भागों में उष्ण लहर की स्थिति बनी रही। बता दें, पिछले 24 घंटे के अंतराल में राज्य में मौसम शुष्क रहा। एक दो स्थान पर उष्ण लहर भी दर्ज किया गया है। Jharkhand बंद को लेकर पुलिस अलर्ट, 5000 अतिरिक्त बल तैनात। छात्र संगठनों के Jharkhand बंद को लेकर पुलिस अलर्ट है। सभी जिलों में 5000 से अधिक अतिरिक्त पुलिस बल तैनात किए गए हैं। बता दें, नियोजन नीति के खिलाफ छात्र संगठनों के द्वारा बुलाए गए Jharkhand बंद को देखते हुए पूरे राज्य में सुरक्षा को लेकर मुकम्मल बंदोबस्त किए गए हैं। राज्य के वैसे जिला जो छात्र संगठनों को लेकर बेहद संवेदनशील है, वहां पर विशेष सतर्कता बरतने की हिदायत जिले के एसपी को दी गई है। बता दें, एक दिवसीय Jharkhand बंद को देखते हुए पुलिस मुख्यालय ने सभी जिले में अलर्ट जारी किया है। गौरतलब है कि नियोजन नीति साठ चालीस के विरोध में छात्र संगठनों का बहत्तर घंटे का आंदोलन सोमवार से शुरू हुआ है। आंदोलन के अंतिम दिन यानी उन्नीस अप्रैल को Jharkhand बंद का ऐलान किया गया है। वहीं Jharkhand पुलिस के प्रवक्ता सह आईजी अभियान अमोल वेणुकांत होमकर ने बताया है कि बंद के दौरान विधि व्यवस्था को बनाए रखने के लिए सभी जिलों में अतिरिक्त पुलिस बल तैनात किए गए हैं।
झारखंड में गर्मी और लू को देखते हुए स्कूलों का बदला समय। झारखंड में बढ़ती गर्मी और लू देखते हुए राज्य सरकार ने सभी स्कूलों की टाइमिंग बदल दी है। अब सुबह सात बजे से दोपहर बारह बजे तक स्कूल संचालित होगी। इसके तहत केजी से पाँच की कक्षाएं सुबह सात बजे से ग्यारह बजे तक और छः से ऊपर की कक्षाएं सुबह सात बजे से दोपहर बारह बजे तक संचालित होगी। बता दें, इस दौरान प्रार्थना सभाएं, खेलकूद एवं अन्य गतिविधियां धूप में संचालित नहीं होगी। वहीं मध्याह्न भोजन का संचालन जारी रहेगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार की ओर से जारी आदेश में बताया गया है कि यह व्यवस्था 19 अप्रैल से 25 मई 2023 तक लागू रहेगा। वहीं स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने जारी आदेश में बताया है कि अत्यधिक गर्मी पड़ने और लू की संभावना को देखते हुए सरकार ने स्कूलों के समय में बदलाव किया है। आदेश में कहा गया है कि इस अवधि में बच्चों की पढ़ाई में होने वाली क्षति की भरपाई के संबंध में अलग से निर्णय लेकर सूचित किया जाएगा। झारखंड में नियोजन नीति के विरोध में छात्रों ने निकाला मशाल जुलूस। साठ चालीस के फॉर्मूले पर नियोजन नीति, आरक्षण रोस्टर, सरकारी संस्थाओं में डीएलएड की पढ़ाई को बंद किए जाने के खिलाफ एवं खतियान के आधार पर नियोजन नीति निर्धारित करने की मांग को लेकर झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन द्वारा पूर्व में निर्धारित तीन दिवसीय महाआंदोलन के दूसरे दिन पूरे राज्य में मशाल जुलूस निकाला गया। इस दौरान 19 अप्रैल 2023 को झारखंड बंद को सफल बनाने का आह्वान किया गया। बता दें, कोल्हान यूथ फाइटर्स के बैनर तले मंगलवार की शाम चक्रधरपुर शहर के न्यू बस स्टैंड हनुमान मंदिर समीप स्थित पेट्रोल पंप से विशाल मशाल जुलूस निकालकर पश्चिमी सिंहभूम बंद की अपील की गई। वहीं इस मशाल जुलूस का नेतृत्व छात्र नेता बसंत महतो व बासिल हेम्ब्रम ने किया है। इस दौरान स्वास्थ्य संबंधी आकस्मिक सुविधाओं को छोड़कर सभी शैक्षणिक संस्थान बंद रहेंगे। साठ चालीस नाई चलतो झारखंड बंद को मूलवासी सदान मोर्चा का समर्थन। छात्र संगठनों की ओर से 19 अप्रैल को नियोजन नीति के विरोध में झारखंड बंद बुलाया गया। मूलवासी सदान मोर्चा ने इस बंद को समर्थन देने का ऐलान किया है। बता दें, झारखंड में साठ चालीस वाली नियोजन नीति के विरोध में छात्र संगठनों द्वारा उन्नीस अप्रैल को बुलाए गए झारखंड बंद पर राजनीति शुरू हो गई है। छात्रों को विरोध को तमाम राजनीतिक दल जायज ठहरा रहे हैं, लेकिन खुलकर सामने आने से बच रहे हैं। इसी कड़ी में मूलवासी सदान मोर्चा ने भी बंद को समर्थन दिया है। मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद ने कोर कमेटी सदस्यों से विचार विमर्श के बाद झारखंड बंद को नैतिक समर्थन देने की घोषणा की है। राजेंद्र प्रसाद ने कहा है कि सरकार साठ चालीस के नाम पर नियोजन नीति को न उलझाए, यह राज्य का गंभीर मसला है। सीएम आवास घेराव मामले में तेईस नामजद और 500 अज्ञात छात्रों के खिलाफ एफआईआर दर्ज। छात्र संगठनों की ओर से सीएम आवास घेराव मामले में तेईस नामजद और 500 अज्ञात छात्रों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। Ranchi के गोंदा थाना में बेड़ो सीओ के आवेदन पर यह कार्रवाई हुई है। बता दें, नियोजन नीति के खिलाफ 17 अप्रैल को Ranchi में छात्र संगठनों द्वारा सीएम आवास घेराव के दौरान हुए उपद्रव और धारा एक सौ चौवालीस के उल्लंघन मामले को लेकर पुलिस ने मंगलवार को प्राथमिकी दर्ज की है। बेड़ो अंचलाधिकारी सुमंत तिर्की की ओर से दिए गए आवेदन पर Ranchi के गोंदा थाना में तेईस नामजद और 500 अज्ञात के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई।
जिन लोगों पर एफआईआर दर्ज है उनमें देवेंद्र नाथ महतो, baby महतो, मोतीलाल महतो, मनोज यादव, पंकज कुमार यादव शामिल हैं। Jharkhand हाई कोर्ट ने गढ़वा, पलामू और लातेहार में खनन पर लगाई रोक। Jharkhand हाई कोर्ट ने गढ़वा, पलामू और लातेहार तीनों जिलों में किसी भी तरह के खनन और उसके परिवहन पर पूरी तरह से रोक लगा दी है। यह रोक हाई कोर्ट द्वारा गठित तीन सदस्यीय जांच कमेटी की रिपोर्ट आने तक लगी रहेगी। अवैध खनन के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने रजिस्ट्रार जनरल को निर्देश दिया है कि ये आदेश तीनों जिलों के उपायुक्तों को फैक्स के माध्यम से भेज दिए जाएं। अदालत ने मामले में अगली सुनवाई के लिए 26 अप्रैल की तिथि निर्धारित की है। इससे पहले सुनवाई के दौरान तीन सदस्यीय कमेटी ने रिपोर्ट दाखिल करने के लिए अदालत से मई तक का समय मांगा है। Jharkhand में नहीं बढ़ेगा आरक्षण, राज्यपाल ने विधेयक वापस लौटाया। Jharkhand में ओबीसी और अन्य श्रेणियों के लिए आरक्षण की पूर्ण निर्धारित सीमा नहीं बढ़ेगी। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने Jharkhand में ओबीसी सहित अन्य श्रेणी के आरक्षण की सीमा बढ़ाने से संबंधित विधेयक Jharkhand पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण विधेयक 2022 को राज्य सरकार को वापस लौटा दिया है। राज्यपाल ने विधेयक पर भारत के अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमनी की सलाह पर निर्णय लेते हुए उसे राज्य सरकार को वापस लौटा दिया है। इसके साथ ही उन्होंने अटॉर्नी जनरल के मंतव्य को भी साथ भेजते हुए उसकी समीक्षा करने का निर्देश राज्य सरकार को दिया है। दिवंगत मंत्री जगरनाथ महतो के श्राद्ध कर्म में शामिल हुए सीएम Hemant. Jharkhand के शिक्षा मंत्री रहे जगरनाथ महतो का मंगलवार को श्राद्ध कर्म हुआ। श्राद्ध कर्म में भाग लेने के लिए राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन उनके गांव बोकारो के भंडारी डीह स्थित अलार्गो पहुंचे। यहां उन्होंने जगरनाथ महतो की तस्वीर पर पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि अर्पित की। इस दौरान कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, मंत्री मिथिलेश ठाकुर, मंत्री हफीजुल अंसारी सहित कई विधायक और पूर्व विधायक मौजूद रहे। इस दौरान उन्होंने परिजनों से मुलाकात कर उन्हें सांत्वना दी है। टाटा स्टील में निकला अप्रेंटिस ट्रेनिंग का आवेदन। टाटा स्टील में अप्रेंटिस ट्रेनिंग के लिए आवेदन निकला है। सरकारी या निजी संस्थानों से आईटीआई पास युवा आवेदन कर सकते हैं। नियमानुसार आवेदक को Jharkhand राज्य का निवासी होना अनिवार्य है। आईटीआई पास आउट अथवा दूसरे वर्ष के विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं। उम्मीदवार की जन्मतिथि 1 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे और 1 अप्रैल 2005 के बीच होनी चाहिए। बता दें, आवेदन किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अप्रेंटिस किया हुआ नहीं होना चाहिए। Fitter, electrician, electronics mechanic, instrument mechanic, mechanic motor, diesel mechanic, machinist और वेल्डर ट्रेड से आईटीआई करने वाले आवेदन कर सकते हैं। प्रशिक्षुओं को टाटा स्टील जमशेदपुर प्लांट में एक वर्ष के लिए ऑन द जॉब प्लांट प्रशिक्षण दिया जाएगा।
छात्रों ने मशाल जुलूस निकाल कर कहा, ऐतिहासिक होगा Jharkhand बंद। झारखंड में नियोजन नीति के विरोध में छात्रों का हल्ला बोल जारी है। झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन की तरफ से बहत्तर घंटे का महाआंदोलन के दूसरे दिन छात्रों ने मशाल जुलूस निकाला है। इस दौरान सभी छात्र जयपाल सिंह मुंडा स्टेडियम से अल्बर्ट एका चौक की तरफ गए और Jharkhand बंद का आह्वान किया। छात्रों ने कहा है कि नियोजन नीति का विरोध तब तक नहीं थमेगा जब तक हमारी मांग पूरी नहीं की जाती है। बता दें कि झारखंड नियोजन नीति साठ चालीस के विरोध में छात्र संगठनों का बहत्तर घंटे का आंदोलन सोमवार से ही शुरू हो गया है। बड़ी संख्या में छात्र व छात्राएं सीएम आवास घेरने पहुंचे थे। बिरसा हरित ग्राम योजना के तहत जिला स्तर पर बनेगी नर्सरी। मंगलवार 18 अप्रैल 2023 को ग्रामीण विकास विभाग की समीक्षा बैठक आयोजित हुई। इस बैठक में ग्रामीण विकास विभाग के सचिव चंद्रशेखर ने कहा है कि मनरेगा से जुड़ी योजनाओं का क्रियान्वयन बेहतर और योजनाबद्ध तरीके से होनी चाहिए। मनरेगा एक बहुआयामी योजना है जिसके अंतर्गत रोजगार, आवास, पेयजल, महिला सशक्तिकरण, सिंचाई, सड़क, पौधारोपण आदि से संबंधित कई योजनाओं का संचालन हो रहा है। मनरेगा के तहत मानव दिवस सृजित करने पर ज़्यादा फोकस हो ताकि ग्रामीण इलाके में अधिक से अधिक लोगों को रोजगार मिल सके। अनियंत्रित होकर पलटी तेज रफ्तार बस, छह यात्री घायल। पाकुड़ के हिरनपुर में मंगलवार को राजमहल की ओर जा रही बस टायर फटने की वजह से अनियंत्रित होकर पलट गई। इस दुर्घटना में करीब आधा दर्जन यात्री घायल हो गए। वहीं पश्चिम बंगाल का माबूद शेख नामक युवक गंभीर रूप से इस दुर्घटना में गंभीर रूप से घायल हो गया है। दुर्घटना की सूचना मिलते ही थाना प्रभारी सुनील कुमार रवि ने मौके पर पहुंचकर बस दुर्घटना की जानकारी ली और बस को पुलिस के कब्जे में ले लिया है। इसके बाद गंभीर रूप से घायल माबूद को सदर अस्पताल भेजा गया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद उसे भागलपुर रेफर कर दिया गया है। कोडरमा के तिलैया डैम में 600 मेगावाट का बनेगा फ्लोटिंग पावर प्लांट। झारखंड में बिजली की समस्या आम है, ऐसे में कोडरमा विद्युत के क्षेत्र आत्मनिर्भर बनने की ओर अग्रसर है। कोडरमा थर्मल पावर प्लांट के परियोजना प्रधान दिलीप कुमार सिंह ने कहा है कि तिलैया डैम में 600 मेगावाट का फ्लोटिंग पावर प्लांट बनाया जाएगा, जिससे कोडरमा में बिजली सप्लाई की जाएगी। बता दें, ग्रीन एनर्जी और रिन्यूअल एनर्जी को बढ़ावा देने के लिए लगातार कवायद की जा रही है। इसी दिशा में कोडरमा के तिलैया डैम में 600 मेगावाट का फ्लोटिंग पावर प्लांट बनाया जाएगा, जहां पानी में तैरती सोलर प्लेट के जरिए बिजली उत्पादन किया जाएगा, जिससे न सिर्फ कोडरमा में शत प्रतिशत लोगों को बिजली मिलेगी, बल्कि बिजली के क्षेत्र में झारखंड आत्मनिर्भर बन पाएगा। तेलंगाना की पत्रकार को सस्ते में फॉर्चूनर दिलाने का झांसा देकर ठगी। तेलंगाना की एक महिला पत्रकार को चार लोगों ने सस्ते में फॉर्चूनर गाड़ी दिलाने के लिए प्रयागराज कहकर देवघर ले आए और नौ लाख रुपए ठगी कर वे लोग फरार हो गए। इस संबंध में तेलंगाना डीजीपी द्वारा देवघर एसपी को सूचना दी गई तथा एसपी के निर्देश पर देवघर नगर थाना प्रभारी मामले की जांच पड़ताल में जुट गए हैं। जानकारी के मुताबिक तेलंगाना की पत्रकार ज्योत्सना गोसाला को चार लोगों ने सस्ते में फॉर्चूनर खरीदवाने का झांसा देकर प्रयागराज ले जाने की बात कहकर देवघर ले आए। यहाँ महिला पत्रकार को एक होटल में ठहरा दिया। जिस दिन ज्योत्सना को होटल में ठहराया गया था, उस दिन तक उन्हें नहीं पता था कि उन्हें देवघर लाया गया है। चिलचिलाती गर्मी और लू के कारण हीट स्ट्रोक का शिकार हो रहे बच्चे। अप्रैल में ही राजधानी का तापमान रिकॉर्ड 38 डिग्री सेल्सियस के पार चला गया है। चिलचिलाती गर्मी और हीट वेव ने अस्पतालों में हीट स्ट्रोक से पीड़ित बच्चों की संख्या बढ़ा दी है। चिलचिलाती गर्मी के बीच अस्पतालों में हीट स्ट्रोक के अन्य रोगियों की भी संख्या बढ़ी है। बता दें, शिशु रोग विशेषज्ञों के अनुसार छः से बारह वर्ष के आयु के बच्चे में कमजोर प्रतिरोधक क्षमता होती है और वे हीट वेव के प्रभाव के प्रति अधिक संवेदनशील होते हैं और अस्पताल में हीट स्ट्रोक के लक्षणों की शिकायत करने वाले बच्चों की संख्या में 50 प्रतिशत तक की वृद्धि हुई है। जमीन घोटाला मामले में पुलिस की पोल खोलेगी ईडी। जमीन घोटाला में जांच कर रही ईडी जल्द ही विशेष अदालत में रांची पुलिस की जांच की पोल खोलेगी। ईडी कोर्ट को बताएगी कि कैसे रांची के सदर थाने की पुलिस ने मामले की जांच करते हुए घोर लापरवाही बरती है। जालसाजी के इतने बड़े मामले में पुलिस ने सतही जांच करते ही कोर्ट में क्लोजर रिपोर्ट भी दी है। ईडी सबूतों के साथ कोर्ट को बताएगी कि जमीन घोटाले के इस केस में कितना दम था और कितनी बड़ी जालसाजी उजागर हुई है। ईडी ने सदर थाने के जिस केस में जालसाजी के बड़े मामले को पकड़ा है, उस केस को फिर से जांच करने के लिए रांची पुलिस को पत्र लिखा है। इंजीनियर वीरेंद्र राम की संपत्ति जब्त करेगी ईडी। ईडी बुधवार को निलंबित चीफ इंजीनियर वीरेंद्र राम की करोड़ों की संपत्ति जब्त करेगी। इसकी तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी है। वीरेंद्र राम पर अपने पद का दुरुपयोग कर सवा सौ करोड़ से अधिक की चल अचल संपत्ति अर्जित करने का आरोप है। यही नहीं, वीरेंद्र राम के साथ साथ उनके करीबी रिश्तेदार आलोक रंजन पर भी बहुत जल्द चार्जशीट दायर की जाएगी। इसकी भी तैयारी लगभग पूरी है। बता दें, वीरेंद्र राम के पास रांची, जमशेदपुर और दिल्ली में करीब आधा दर्जन से अधिक आलीशान बंगले हैं, जिसे ईडी बुधवार को जब्त करेगी। झारखंड का शीर्ष माओवादी नेता केरल से गिरफ्तार। केरल राज्य के कोझिकोड जिला के पांथीराम कावू में झारखंड के एक माओवादी नेता को पुलिस ने मंगलवार को गिरफ्तार कर लिया है। झारखंड पुलिस और केरल पुलिस के संयुक्त छापेमारी में People's Liberation Front of India का माओवादी अजय उरांव गिरफ्तार में आया है। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार वह पंथीराम काबू के प्रवासी श्रमिक शिविर में डेढ़ महीने से छिपा हुआ था। माओवादी अजय उरांव को मंगलवार तड़के गिरफ्तार कर लिया गया है।
आईआईटी धनबाद के एक हज़ार पचासी छात्र छात्राओं का कैंपस प्लेसमेंट। आईआईटी आईएसएम धनबाद में वर्ष 2023 बैच के छात्र छात्राओं का कैंपस प्लेसमेंट अब अंतिम चरण में है। 17 अप्रैल को जारी आंकड़े के अनुसार छात्र छात्राओं को विभिन्न कंपनियों ने 1126 ऑफर दिया। इनमें से आईआईटी के एक हज़ार पचासी छात्र छात्राओं ने नौकरी का ऑफर स्वीकार किया है। संभावना है कि कैंपस प्लेसमेंट का यह आंकड़ा जल्द ही ग्यारह सौ पहुँच जाए। वर्ष 2022 बैच के एक हज़ार नवासी छात्र छात्राओं को नौकरी मिली थी। वहीं वर्ष 23 बैच के लिए रजिस्ट्रेशन कराने के बाद भी 55 कंपनियां नहीं आई। मंदी के कारण रजिस्ट्रेशन वापस ले लिया है। जैक बोर्ड की ग्यारहवीं की परीक्षा स्थगित। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने जैक बोर्ड की 19 अप्रैल को दोनों पालियों में होने वाली ग्यारहवीं की परीक्षा स्थगित कर दी है। बोर्ड के अनुसार अपरिहार्य कारणों से यह फैसला लिया गया। बता दें, यह परीक्षा अब 20 अप्रैल को ली जाएगी। मालूम हो कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल मैट्रिक और इंटर की परीक्षा के बाद कक्षा आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा करा रहा है, जिसमें आठवीं और नौवीं की बोर्ड परीक्षा संपन्न करा दी गई है। वहीं ग्यारहवीं की परीक्षा अभी भी जारी है। इसी बीच बोर्ड ने 19 अप्रैल को होने वाली परीक्षा को स्थगित कर दिया है। बता दें, झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने 17 अप्रैल 2023 को एक नोटिस जारी किया था, जिसमें सभी स्कूल के प्रधानाध्यापकों, विद्यार्थियों और अभिभावकों को बताया है कि 19 अप्रैल को दोनों पालियों में होने वाली ग्यारहवीं की परीक्षा स्थगित कर दी गई है। धन्यवाद।